हेलो फ्रेंज अडिक्रिशन अफेक्ट चैनल में आपका स्वागत है हाजीर आपके लिए आज की खास अपडेट को लेके तो आपको पता है कि पिछले कल देशाम को एक अपडेट हमने आपको दी थी जिसमें हमने बताया था कि आपका जो डियलेट का जो एंट्रांस चेक करना है फिलहाल जो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वहां पर किनी सीटे हैं तो आप दिखते हैं कि इसमें जो बहुत सारे अभ्यारती हैं 18,000 के करीब है जिन्हों ने ये एक्जाम दिया था जिसमें से की 7,200 के करीब ऐसे कंडिडेट है जिन्हों ने ये पास लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ कि वह जो 7,000 कंडिडेट हैं वह सभी को इसमें सीट नहीं मिलेगी गमेंट क्या कुछ एक को तो इसमें प्राइबिट सीट भी नहीं मिलेगी क्योंकि टोटल जो सीट है वह है आपकी 2450 तो 2450 ही 7,000 मैंसे जो कंडिडेट है वह स्लेक्ट होंगे यानि की 1 3rd की मान सकते हैं 1 3rd है और जो इसमें 2 3rd है वह भाहर हो जाएंगे सीधे ही तो आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ यहाँ पे मैंने जो प्रोस्पेक्टस है वह डाउनलोड करा है जो की HP Boss की और से ही जारी क्या गया है इसमें आपका य कि इतनी इसमें कपैस्टी की बात करेंगे कि कितनी कितनी कहां के लिए सीट्स है तो सबसे पहले एकर मैं बात करूं बिलाजपूर डिस्टिक की तो वहां पे 75 यह टोटल आपके लिए सीड्स है गुण्मेंट डाइट्स में और आपका दूसरा है जो चमबा में चमबा के सीटे हैं तीसरा है हमिरपूर का हमिरपूर के लिए 75 है और आपका चौता है कांगडा का कांगडा के लिए 100 है किनौर के लिए 25 है कुलू के लिए 100 है लाहुलसपीति के लिए आपका 25 है मंडी के लिए 100 है शिमला के लिए 100 है और सिरमौर के लिए भी आपका 100 है और आपकी government seat पानी है तो आपको इसमें 900 seat में आना होगा उसके लिए आपको पता है कि आपने अपना जो result है वो चेक कर दिया होगा उसमें मैं भी कुछ एक बचों का चेक कर रहा था तो उसमें आपके 80 वाले भी है students 70 वाले भी है 60 वाले भी है 45 वाले भी होंगे और वेसी बात है लेकि आप इस वीडियो में कमेंट कर सकते हैं कि आपके कितने कितने मांक्स है जिससे हमें भी चैनल आइडिया हो सकता है कि government seats के लिए कितनी आपकी cut-up रह सकती है इसके लिए आगे बात करते हैं कि जो private institutes है वहां पे आपकी कितने किनी seats है तो maximum जितने भी आपके institute है private ये total 28 है जहां से आपकी jbt dealet हो सकती है जिसमें आपके सभी डिस्टिके हैं ये और यहां पे total आप अगर मैं बात करूं यहां पे तो private में आपकी जो सीटे है वह आपकी है 1550 ये private में है 900 आपकी government sector से है और total आपकी जो हो गई 2450 ये total सीटे है आपकी जो भरी जानी है तो private के लिए ठीक है कई बच्चे चाहते हैं कि jbt करनी ही है तो वह private में भी कर लेते हैं तो private में ये रहता है कि थोड़ा जो आपका फीस है वो जादा रहती है लेकिन government diet में से अगर आप करते हैं तो वहां से आपका जो फीस है वो बहुत कम होती है आगे इसमें अगर मैं बात करूं जनल आइडिया कि आपकी जो government seat अगर आपको कितने number पर मिल सकती है तो general category से अगर आप है तो मैं ये 100% नहीं है expected है बाकी आप कमेंट करें अपने marks जिससे आगे मैं बता पाऊंँ आपको की exact आपकी कितनी वो cut-off रह सकती है और मैं एक poll भी create करूंगा यह सी YouTube चैनल के माधि कर सकते हैं तो उससे भी हमें काफी पता चल जाएगा कि कितने बचों के कितने marks है फिलहाल अगर आपकी general category है तो मेरे ख्याल से 60 to 65 अगर आपके इसके बीच में score है तब आप उमीद रख सकती है कि आपकी जो government seat है आपकी district में आपको मिल सकती है अगर आपके marks 65 से प्लस है तो आप काफी अच्छी उमीद रख सकते हैं कि आपकी जो selection है government seat के लिए आपकी अपनी जो district है उसके अंदर हो सकती है आपका district के अंदर diet है वहीं पे आपको seat मिल सकती है अगर आपकी mark 60 प्लस है किसी भी कटी किरी से तो बात करिए अगर other कटी किरी की तो 55 तक अगर आपक सकते हैं क्योंकि अभी तक अगर कि मेरिट लिस्ट आती हैं तो वो उससे आपको general idea हो जाएगा हमें भी हम अभी आपके लिए एको से cut up त्यार करेंगे कि कितना कुछ expected है कि रह सकती है तो उसके बेस पे तियार किया जा सकता है लेकिन अभी यह expected ही है कि शायद जो पेपर क के करीब जो candidate है वो पास हुए है तो उसमें minimum marks वाले भी होंगे जो passing marks इसमें रखे होते है 40-45% लेकि उनकी तो मुश्किल है लेकिन अगर आपका score इसमें जो है सब categories में तो आपका 45 तक यह touch कर सकता है लेकिन अगर आपका general category से हैं आप you are category से हैं तो 50 या 48 तक यह cut up जा सकत की तो आप यह मान के चरीक की जो आपकी private में फीस रहने वाली है वो लगभग आपकी one year की 40,000 के करीब आपकी रहने वाली है तो आपका total आपका 80,000 के करीब आपकी तो आपकी 10,000 के करीब ही इतनी भी नहीं लगती है शायद आपकी 1000-2000 के करीब क्योंकि जब आपकी admission होती है उस time आपसे 2500 लिया जाता है बाकी आपकी जो monthly fees रहती है वो 100-800 के करीब रहती है बाकी यही है बाकी कोई थोड़े बहुत extra charge हो गया तो 57,000 आपकी total जो है fees का खर्चाता है बाकी आपका extra खर्च हो गया तो इतना difference रहता है government और private colleges म है तो यह आज की खास update थी तो आई होप यह वीडियो आपको informative लगी होगी अगर आपकी कोई query है तो आप comment कर सकते हैं तो comment में आपके reply जरूर करतेंगे हम जैसे जैसे हमें वक्त मिलेगा तो अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe करके रखे ताकि कि आपको हर update मिलती रहें मिलती है अगली वीडियो को साथ तब तक के लिए bye bye